चालू रबी सीजन के दौरान न केवल गेहूं का बिजाई क्षेतर नए रिकॉर्डस तर पर पहुंचा है, बलकि 60 प्रतिशत से अधिक शेतर फल में ऐसी उननत एवं विक्सित प्रजाती के बीज की बुआई हुई है, जिसमें प्रतिकूल मौसम को जेलने की अधिक शमता ह हालांकि प्रमुक उत्पादक प्रांतों में लंबे समय से अच्छी बारिश नहीं हुई है, लेकिन मौसम थंडा होने तथा तापमान नीचे रहने से गेहूं की फसल को राहत मिल रही है और अधिकांश इलाकों में इसकी हालत संतोष जनक बताई जा रही है अब सबका ध्यान फरवरी मार्च के मौसम पर केंद्रित है, जो गेहूं की फसल के लिए अत्यंत महत्वपून माना जाता है आधिकारिक आकडों के अनुसार गेहूं का उत्पादन छेत्र पिछले साल के 334.5 शूने लाख हेक्टेर से बढ़कर इस बार 340.1 शूने लाख हेक्टेर के सर्वकालीन सर्वोचस्तर पर पहुँच गया इसके बावजूद थोक बाजार भाव पर इसका कोई खास मनोवैग्यानिक असर नहीं देखा जा रहा है सरकार OMSS के तहट अपने स्टॉक से सस्ते दाम पर भारी मात्रा में गेहूं की बिक्री कर रही है भारत ब्रांड नाम से आटा बेच रही है और गेहूं पर स्टॉक सीमा भी लगा हुआ है लेकिन फिर भी थोक मंडियों में गेहूं की बहुत कम आवक हो रही है और इसका दाम न्यूंतम समर्थन मूल्य MSP से काफी उंचे स्तर पर बरकरार है गेहूं का उत्पादन छेत्र उत्तर प्रदेश में 97.45 लाख हेक्टेर से उचल कर 102.29 लाख हेक्टेर मध्य प्रदेश में 83.30 लाख हेक्टेर से बढ़कर 87.10 लाख हेक्टेर से सुधर कर 24 लाख हेक्टेर पर पहुँच गया है। महाराष्टर में गेहूं की बिजाई घटी है। गुजरात में भी क्षेत्र फल पीछे रहा। राजस्थान में गेहूं का उत्पादन च्षेत्र गत वर्ष के 29.67 लाख हेक्टेर से घटकर इस बार 28.61 लाख हेक्टेर पर अटक गया। केंद्रिय पूल में गेहूं का सरवाधिक योगदान देने वाले पांच राजियों में पंजाब, मध्यप्रदेश, हरियाना, उत्तर प्रदेश एवं राजस्थान शामिल हैं। इसके अलावा बिहार, गुजरात एवं उत्तराखंड जैसे राजियों मे भी गेहूं की सरकारी खरीद होती है।